तो माय डियर स्टूडेंट, ये है BA third semester history का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। और ख़ास बात इस वीडियो की यह है कि इस मॉडल पेपर से ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले हैं, उनको मैं आपको बताऊंगा। और कई सारे क्वेश्चन हैं जो हमेशा रिपीट होते हैं, हमेशा हर साल पूछे जाते हैं, तो इस बार भी आएंगे। तो कुछ मॉडल इस पेपर में कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखते रहिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। आपका जो सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री यानी कि इतिहास है, और प्रश्न पत्र यानी question paper का नाम है हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, यानी कि जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो मॉडर्न हिस्ट्री से संबंधित होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और मॉडर्न हिस्ट्री को हिंदी में बोलते हैं आधुनिक इतिहास, ठीक है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन होंगे, समय दो घंटे का मिलेगा, पूर्णांक पचहत्तर होगा। और पहला पेज जब भी आप पेपर देने जाएंगे मॉडर्न हिस्ट्री का, तो आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा। सबसे पहले खंड आ जाएंगे, खंड आ में आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और जिन अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है और उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे, ये पूरी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपकी परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न आ सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, आंसर नहीं बताऊंगा, आंसर कहाँ पर मिलेगा इन सभी प्रश्नों की उसकी जानकारी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। लेकिन मेन ज़रूरी ये होता है कि महत्वपूर्ण प्रश्न कौन से हैं, कौन से आने की संभावना, अगर ये जानकारी हो जाए तो आंसर आप कहीं ना कहीं पर तो तैयारी कर लेंगे, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। पहला प्रश्न है अति लघु उत्तरीय का कि मीर कासिम, मीर कासिम आप सभी के एग्जाम के लिए नब्बे प्रतिशत उम्मीद है एक प्रश्न फंसेगा, क्योंकि ज़्यादातर परीक्षाओं में प्रश्न पूछा गया था। एक आध दो परीक्षा हुई जिसमें नहीं आया था और लगभग लगभग सभी में पूछा गया था, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसको जरूर प्रिपेयर करें, नोट कर लीजिए। इलाहाबाद संधि, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम के लिए अस्सी प्रतिशत महत्वपूर्ण है, सौ में से अस्सी परसेंट उम्मीद है कि ये प्रश्न फंसेगा, नोट कर लीजिए इसको भी। उसके बाद सहायक संधि, सहायक संधि भी एक आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन साबित हो सकता है। ये भी क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीट हुआ, ये भी अस्सी प्रतिशत ही कैटेगरी में रखेंगे, ठीक है। अस्सी परसेंट इस भी प्रश्न के आने की उम्मीद है। अमृतसर की संधि, ये भी महत्वपूर्ण है, यानी कि इलाहाबाद की संधि, सहायक संधि, अमृतसर की संधि, ये तीनों के तीनों कॉमन क्वेश्चन है और तीनों में से दो तो पक्का फंसी जाएंगे, ठीक है, नहीं तो एक तो गारंटी के साथ फंसेगा, बाकी तीनों तैयार कर लेंगे तो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट रहेगा। और ज़्यादा डिटेल में नहीं, बस थोड़े थोड़े बेसिक जानकारी पढ़ लेना, बाकी आगे आप अपने बना के भी लिख सकते हैं, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महल, ठीक है, महालवाड़ी व्यवस्था के बारे में बताइए। ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता तो इसको हम फिफ्टी परसेंट उम्मीद मान के चलते आएगा, बाकी नहीं आएगा फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मैकाले विवरण पत्र बहुत कम आता तो आपकी इच्छा तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। प्रथम कर्नाटक युद्ध, ये आप सभी के लिए सत्तर प्रतिशत महत्वपूर्ण है, ठीक है।
मतलब कि जो प्रश्न जिस हिसाब से पूछा गया, कुछ क्वेश्चन है जो हमेशा पूछे गए तो उनको मैं हंड्रेड परसेंट कैटेगरी में रखूँगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कभी आते कभी नहीं आते, उनको मैं साठ से सत्तर परसेंट की कैटेगरी में रखूँगा। और जो कुछ क्वेश्चन हैं लगभग लगभग परीक्षाएँ में आए, एक आध दो वर्ष में नहीं आए और सब में आए, तो उनको मैं अस्सी से नब्बे प्रतिशत वाली कैटेगरी में रखूँगा, ठीक है। जैसे कि स्वामी विवेकानंद के बारे में लिखने के लिए आएगा तो ये भी आप लोगों के लिए एक रामबाण और महत्वपूर्ण प्रश्न है। वैसे भी कॉमन क्वेश्चन जीके का है तो जानना चाहिए, तो एग्जाम के नज़रिए से भी आप लोगों की तैयारी हो जाएगी, प्लस आपका जनरल नॉलेज भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विलय हड़प नीति, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो इसको हम साठ परसेंट उम्मीद करके चलते हैं, ठीक है। आता है लेकिन बहुत कम आता है। ओके, आर्य समाज भी आप सभी के लिए अस्सी, सत्तर से अस्सी परसेंट उम्मीद है एक प्रश्न फंसने की, ठीक है। तो आर्य समाज क्या है, हम आर्य समाज के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर समाप्त होते अति लघुत्तरीय टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि दस पूछे गए थे। दस में से जिस हिसाब से जिस प्रश्न के आने की संभावना थी उतना मैंने आपको बता दिया। बाकी अगर आपकी इच्छा है तो आप सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर सकते हैं, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको दे देंगे भी, ठीक है। चलिए अब आ जाएँगे हम खंडबा की ओर। खंडबा में आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन, जिनको बोलते हैं विस्तृत उत्तरीय यानी कि दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई कि भैया अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है और इसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएँगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी, इसको पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है लघु उत्तरीय का कि बक्सर युद्ध के महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, यानी कि जो बक्सर का युद्ध हुआ उसका महत्व क्या था, ठीक है, उसके बारे में लिखना है। और ये आप सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, अस्सी परसेंट उम्मीद है कि बक्सर का युद्ध आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है, नोट कर लीजिए। हैदर अली के कार्य एवं उपलब्धियों का वर्णन कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आप लोगों के लिए। ये वाला उम्मीद है कि उम्मीद है कि फंसेगा फंसेगा, इसको हम नब्बे परसेंट मान के चलते हैं कि प्रश्न फंसेगा। हैदर अली के कार्य और इसकी अचीवमेंट यानी उपलब्धियाँ क्या क्या इसने ली है, ठीक है, ओके, नोट कर लीजिए। उसके बाद बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना पर प्रकाश डालिए, इग्नोर कर दीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अस्थायी बंदोबस्त आप क्या समझते हैं, अस्थायी बंदोबस्त से भी इग्नोर कर सकते हैं। लॉर्ड कॉर्नवाल वालिस के सुधारों का वर्णन कीजिए, भी बहुत कम आता तो आप इसको भी इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। जो मेरे हिसाब से, जो पिछले से छः से सात सालों का एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ कि किस हिसाब से छः से सात सालों में क्वेश्चन कौन पूछे गए, कौन कम पूछे गए, कौन ज़्यादा पूछे गए, उसी हिसाब से मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, ठीक है। ना तो मैं एग्जामिनर हूँ, ना तो मैं कॉपी चेक करने वाला हूँ, ना तो मैं टीचर हूँ, ठीक है, ना मैं पेपर बनाने वाला हूँ। तो जो भी प्रश्न जिस हिसाब से पूछे गए पिछले छः से सात सालों में, ठीक है, उसी बिहाफ पे मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। हालांकि सेमेस्टर प्रणाली तो दो हज़ार बीस से चालू हुई है, ठीक है, यानी कि चार साल हो गए, लेकिन उससे पहले जब सेमेस्टर वाइज नहीं था, ईयरली वाइज था, तब भी क्वेश्चन आते थे, क्योंकि सिलेबस सेम ही था, बस डिवाइड कर दिया गया दो सेमेस्टर में बस, ताकि स्टूडेंट दो सेमेस्टर में एग्ज़ाम की तैयारी मतलब कि ज़्यादा उनको समस्या ना आए। हालाँकि बहुत सारे स्टूडेंट को बहुत सारी समस्याएँ आती है, हर बार पेपर देना पड़ता है, बहुत सारे कोई शहर से रहता है, कोई कहाँ पे रहता है, ड्यूटी करता है, तो तीन साल का जो बीए होता है उसका इसी में चला जाता है, ठीक है। पहले था तो भाई चले गए जॉब करने, एक साल के बाद आया पेपर दे दिया, दस पंद्रह दिन घर पे रुके, छुट्टी भी मन गई, एग्ज़ाम भी हो गया, चले गए। लेकिन अब हर छः महीने पे आना, हर छः महीने पे आना, तो इस तरह कोई भी जॉब करेगा तो उसको वहाँ का जो ऑनर होगा या फिर जिस भी कंपनी सोसाइटी जहाँ पर भी काम कर रहा होगा, वो सोचेगा कि ये बंदा रुकता है नहीं और हमेशा छुट्टी लेता है तो इसको हटा दिया जाए। तो ऐसी समस्याएँ आती हैं, इसलिए समस्या भी हुई है और अच्छी भी बात है कि आप लोगों का कम तैयारी करके मतलब कि थोड़ा थोड़ा करके आपके एग्जाम हो रहे हैं, ठीक है। इस तरह वो पहले था तो भाई पूरा सिलेबस आता था, पूरे सिलेबस से संबंधित क्वेश्चन आते थे, तो उसमें कन्फ्यूजन रहती थी क्या तैयार करें क्या ना तैयार करें। अब आधा सिलेबस आता है, मतलब एक सिलेबस पूरा जो एक साल का होता है उसमें से दो मतलब कि दो पार्ट में सिलेबस डिवाइड किए गए हैं, तो आपको आधा तैयार करना पड़ेगा, उसके बाद दोबारा पेपर होगा तो फिर आधा तैयार करना पड़ेगा, तो इस भी पे होता था, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कि विलियम बेंटिक के सामाजिक सुधारों पर प्रकाश डालिए, तो ये बहुत कम आता है, तो पचास परसेंट उम्मीद मान कर चलते हैं। अगला है कि प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के कारण बताइए, ये भी बहुत कम आता है, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं आप लोग। अगला है कि थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में संक्षेप में लिखिए, ये भी बहुत कम आता है, तो इसको भी आप लोग इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। ओके, अब आ जाएँगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तर प्रश्न, ठीक है। और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से भी पहले इसमें इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, इनको रीड कर लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है। तो पहला प्रश्न है, कर्नाटक युद्धों में अंग्रेजों की सफलता के क्या कारण थे? यानी कि कर्नाटक में जो युद्ध हुआ था उसमें जो अंग्रेजों को सफलता मिली थी वो उसके कुछ कारण थे, उसके कुछ एडवांटेज थे, ठीक है, वो आपको बताना है, जो कि एक रामबाण प्रश्न है और ये आपके एग्जाम में आने की मैंने पहले बता दिया कि अस्सी से नब्बे परसेंट है और ये उम्मीद है फंसेगा प्रश्न, ठीक है, नोट कर लीजिए। इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको दे दे रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रैयत बाड़ी बंदोबस्त के प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, फिर टिप्पणी लिखिए। तो मैंने आपको पहले बता दिया क्वेश्चन आ भी सकता नहीं भी आ सकता, तो फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट कह सकते हैं कि उम्मीद है, ठीक है, बस। उसके बाद अगला है कि लॉर्ड डलहौजी के सुधारों का वर्णन कीजिए, ये प्रश्न आप सभी के लिए अस्सी परसेंट वाला है, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। उम्मीद है यानी कि ये प्रश्न अस्सी परसेंट लॉर्ड जो डलहौजी हैं इन्होंने क्या क्या मतलब कि अपनी सोसाइटी में और इतिहास के क्षेत्र में इन्होंने क्या क्या योगदान दिया और किस प्रकार इन्होंने अपने अथक प्रयास किए कि हमारा जो सिस्टम है वो अपग्रेड हो सके, बदल सके, सुधार आ सके, उसके बारे में लिखना, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला तो गारंटी वाला ही हमेशा फंसता है और इस बार भी फंसेगा क्वेश्चन, नोट करिए।
समाज सुधारक के रूप में राजा राम मोहन राय के योगदानों पर मूल्यांकन कीजिए। राजा राम मोहन ने क्या योगदान दिए हैं समाज को सुधारने के लिए, समाज इम्प्रूव हो सके, लोग शिक्षा में आगे बढ़ सकें, हर चीज़ में, हर क्षेत्र में इंसान आगे बढ़ सके। समाज का मतलब ये हो गया कि हर चीज़ में, हर चीज़ों को देखते हुए, ठीक है, वो चाहे आपका फाइनेंशियल चीज़ हो, भाई समाज अगर आपका स्ट्रॉन्ग रहेगा तो सिंपल सी बात है कहीं ना कहीं आप इम्प्रूव करेंगे, आप बढ़ोतरी होगी। और अच्छे सोसाइटी में अगर आप रहेंगे तो अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, वातावरण, तो सिंपल सी बात है कि आप आगे बढ़ते ही रहेंगे, ठीक है, आपका विकास होता रहेगा। तो इनके इनके अनुसार आ, क्या योगदान है समाज सुधार के क्षेत्र में, समाज में, वो आपको लिखना, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहीं पर समाप्त होता है पूरा का पूरा मॉडल पेपर, question paper. जब भी पेपर आप देने जाएंगे तो कुछ इसी प्रकार का मॉडल पेपर, question paper आपकी परीक्षा में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस यही और मॉडल पेपर बताने थे, और जो जो मैंने क्वेश्चन बताए इन पे फोकस करेंगे तो आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। और बाकी मैं इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी दे दे रहा हूँ, सुन लीजिए। अभी के लिए अगर आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको जानना है तो सिंपल सा कुछ करना नहीं है, इंटरनेट पे जाना है, गूगल पे सर्च कर लेना। जैसे कि आपको पहला प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम है मीर कासिम के बारे में, तो जैसे डालेंगे मीर कासिम आपको आंसर मिल जाएगा, उसको पढ़ लीजिएगा, उसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि गैलरी में सेव हो जाए तो बाद में भी आप पढ़ते रहे। तो इसी तरह सभी प्रश्नों का उत्तर जो जो मैंने बताया कि ये महत्वपूर्ण है उनका आप लोग इंटरनेट के माध्यम से सर्च करके पढ़ सकते हैं। बाकी हमारी क्वेश्चन आंसर वाली जो वीडियोज़ हैं वो अपने आपके अपने चैनल success2u पे डेली आती हैं किसी न किसी सब्जेक्ट के, तो ज्वाइन होके आप लोग तैयारी कर सकते हैं। और आपको अन्य कौन से सब्जेक्ट मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।